जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, मैं अनमोल आज आपके लिए एक बहुत बड़ी नोटिफिकेशन लेकर आई। जी हाँ, वही नोटिफिकेशन जिसका आपको बेसब्री से इंतजार था। NDA 1 2023 की नोटिफिकेशन यूपीएससी ने आज ही रिलीज करी है। उसी नोटिफिकेशन को लेकर मैं इस वीडियो में आई हूँ ताकि आपके जितने भी क्वेश्चंस हैं एप्लीकेशन को फिल करने के रिगार्डिंग वो आपके क्लियर हो सके। तो आइए इस वीडियो में देखते हैं कि जो notification Out हुई है उसमें क्या-क्या दिया है, क्या आप उस application form को फिल करने के लिए एलिजिबल हैं या नहीं, या आपकी एज उस ग्रुप में आती है जो ये फॉर्म फिल कर सकते हैं या नहीं। चलिए देखते हैं। तो आज आपकी फर्स्ट डेट है application form fill करने के लिए, तो बिल्कुल देरी मत कीजिए, अभी जाकर अपना application form fill करिए, क्योंकि आपको जैसा पता होगा कि जितना आप टाइम लेंगे इस एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए उतना आपका सेंटर दूर का आएगा और वो हम बिल्कुल नहीं चाहते। तो प्लीज़ अपना फॉर्म जाकर अभी फिल कर दीजिए। अब देखते हैं इसकी लास्ट डेट। जो आपकी एप्लीकेशन फिल करने की लास्ट डेट है वो है टेंथ ऑफ जनवरी 2023। तो उस डेट से पहले पहले आप अपना फॉर्म फिल कर दीजिए। नेक्स्ट थिंग, आपकी जो ये पीडीएफ है वो नोटिफिकेशन जो आई है यूपीएससी से, वो आपकी साइट यानी upsc.gov.in पर है। आप वहां से इस पीडीएफ को पढ़ सकते हैं या फिर हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस पीडीएफ का लिंक है, हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी इस पीडीएफ को दिया गया है, वहां से आप इसको पढ़ सकते हैं। इसके अंदर आपको ऑनलाइन फॉर्म कैसे फिल करें उसके भी स्टेप्स गिवन हैं। दूसरी चीज़, आपका एप्लीकेशन जो आप फिल करेंगे वो भी इसी साइट यानी upsc.gov.in पर फिल किया जाएगा। तो इसको ध्यान रखें कि आपकी वेबसाइट है upsc.gov.in। Next आइए देखते हैं कि इसमें क्या-क्या ऐसा दिया गया है जो हमें जानना ज़रूरी है। यहाँ पर आपको गिवन है कि आपकी जो फॉर्म फिल करने की डेट है लास्ट टेंथ ऑफ जनवरी मैं आपको बता चुकी हूँ, वो है। अगर किसी भी व्यक्ति को ये विड्रॉ करना हो किसी भी वश, किसी भी वजह से, तो वो विड्रॉल की डेट दे रखी है 18 जनवरी 2023 से 24 जनवरी 2023 तक। I hope आप नहीं चाहते एंड I really want कि आप ना चाहते हो, क्योंकि this is a great opportunity you should achieve, इसलिए इसको ज़्यादा नहीं देखते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आगे देखिए पेनल्टी फॉर रॉन्ग आंसर्स। जैसा आपको पता होगा कि NDA में जो क्वेश्चंस होते हैं अगर उनके मार्क्स वन क्वेश्चन सही होने पे थ्री नंबर मिलता है, तो वैसे ही आपका रॉन्ग आंसर आने में वन थर्ड मार्क्स डिडक्ट भी होता है। आपकी रॉन्ग आंसर यानी नेगेटिव मार्किंग की पेनल्टी होती है।
तो इसको ध्यान रखिएगा। इसके अलावा आपका यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ दी हुई है, ब्लैक बॉल पेन। जी, आपको अपना ब्लैक बॉल पेन यूज़ करना है आंसर को मार्क करने के लिए। बिल्कुल जो आपके सर्कल्स बबल्स होते हैं उनको अच्छे से फिल करना है आपको ब्लैक बॉल पेन से। ये आपको यहाँ पर गिवन है, तो प्लीज़ कोई और पेन मत लीजिए, जेल नहीं, ब्लू नहीं, ब्लैक बॉल पेन। उसके अलावा आपकी वैकेंसीज, जी आपकी वैकेंसीज भी बहुत क्लियरली इसमें गिवन है, जैसे कि आप देख सकते हैं नेशनल डिफेंस एकेडमी आर्मी में आपको वैकेंसी देता है 208 टोटल, जिसमें से 10 सीट्स जो हैं वो फीमेल कैंडिडेट के लिए है। Male and female both can fill this form. तो याद रखिएगा 208 आपकी वैकेंसी किसमें है, आर्मी में, जिसमें से 10 जो सीट्स हैं वो फीमेल के लिए हैं। नेवी में आपकी जो सीट्स हैं वो है 42, जिसमें से फीमेल कैंडिडेट के लिए 3 इंक्लूड है। नेक्स्ट आता है आपका एयरफोर्स, और उसमें आपको मैंने लास्ट वीडियो में बताया था there are two branches in flying, in air force, that is flying branch and ground duty. और ग्राउंड ड्यूटी टू पार्ट्स में डिवाइडेड है, that is technical and non technical. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्लाइंग में जो आपकी सीट्स हैं, वैकेंसीज हैं, दैट इज 92, जिसमें 2 जो है वो फीमेल के लिए इंक्लूडेड है। और ग्राउंड ड्यूटी टेक्निकल में आपकी 18 सीट्स हैं, जिसमें 2 आपकी फीमेल कैंडिडेट के लिए हैं। Lastly ground duty non technical में जो है आपकी सीट्स है 10, जिसमें से 2 फीमेल की इंक्लूडेड है। उसके बाद आपका नेवल एकेडमी में जो सीट्स हैं वो है 25 कैंडिडेट ओनली मेल, सिर्फ मेल कैंडिडेट नेवल एकेडमी के लिए फिल कर सकते हैं, तो इसको याद रखिएगा। आपकी जो टोटल वैकेंसीज हैं वो है 395। यहाँ हमारा होता है वैकेंसी का क्राइटेरिया पूरा। इसके आगे देखते हैं और क्या है इस नोटिफिकेशन में। जी, आपके सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन, ध्यान से देखिए यहाँ सारे सेंटर जो आपके हैं वो गिवन है। ये सारे सेंटर पर आपका एग्जाम आने की संभावना है, तो जितना जल्दी आप भरेंगे उतना ही पास आपका सेंटर आएगा। तो प्लीज़ वेट मत कीजिए, बार बार मैं आपको बोल रही हूँ, अभी जाके अपना फॉर्म फिल कर दीजिए। आगे देखते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ जिसका आपका हमेशा एक क्वेश्चन रहता है कि are we eligible to fill this form, क्या हम इसको फिल कर सकते हैं या नहीं। तो कंडीशन ऑफ एलिजिबिलिटी, आप इसको फिल कर सकते हैं या नहीं। First of all you should be a citizen of India. ये तो आपको पता ही होगा कि आप भारत के नागरिक होने चाहिए। A subject of Nepal, a person of Indian origin who has migrated from Pakistan, Burma, Sri Lanka, East African countries. तो ये सारी आपकी चीज़ें हैं जो आपको आ, मतलब पता होनी चाहिए। इसको आप पढ़ सकते हैं इस पीडीएफ में।
आगे चलते हैं तो age limit, सेक्स, ये भी आपको बहुत ही क्वेश्चंस आते हैं कि क्या हमारी एज क्या होनी चाहिए, क्या हमारा जेंडर होना चाहिए, या लास्टली हमारा मैरिटल स्टेटस क्या होना चाहिए। तो ये बहुत ही नॉर्मल है, आपको पता होगा कि NDA में आपका जो मैरिटल स्टेटस है that should be unmarried, male और फीमेल दोनों ही अनमैरिड यहाँ पर ज़रूरत होती है। नेक्स्ट आपका जो एज का है इसको अच्छे से दिमाग में डाल लीजिएगा कि सेकेंड जुलाई 2004 से लास्ट फर्स्ट जुलाई 2007 इसके बीच में अगर आपका बर्थ डेट आता है तो आप इसको, इस एप्लीकेशन को NDA की फिल कर सकते हैं। तो याद रखिएगा दोस्तों, second July 2004 and to first July 2007, इसके बीच में आपका बर्थ डेट आना चाहिए। ओके, और एक चीज, ये चीज ध्यान रखिएगा कि कहीं कहीं और से नहीं देखा जाता आपका डेट ऑफ बर्थ, ना ही एफिडेविट, ना कोई बर्थ सर्टिफिकेट, इधर से नहीं देखा जाता है। हमेशा आपकी मैट्रिकुलेशन जो आपको सर्टिफिकेट मिलता है टेंथ क्लास में, उधर से देखा जाता है कि what is your birth date, उसके ही थ्रू आपका पैन कार्ड, आधार कार्ड बनता है, आपको पता होगा। तो इधर से ही आपकी डेट देखी जाती है और कहीं से नहीं देखी देखी जाती। तो अपने फॉर्म में टेंथ की मार्कशीट से ही अपनी एज, अपना बर्थ डेट फिल कीजिएगा। ओके, यहाँ पर हमारा क्लियर होता है एज का, जेंडर का एंड लास्टली मैरिटल स्टेटस का। अब आगे देखिए, इसमें बस इतना दे रखा है कि अगर आप गलती से भी अपना टेंथ की मार्कशीट के अलावा कहीं और से अपनी बर्थ डेट फिल कर देते हैं तो वो आपके लिए ठीक नहीं रहेगा। कई बार लोग गलत जानबूझ के कर देते हैं और उसके लिए आपकी काफ़ी सारे चार्जेस लगते हैं। तो ध्यान रखिए, ऐसा बिल्कुल मत कीजिएगा। जो आपकी टेंथ की मार्कशीट में आपकी एज दे रखी है वही लिखनी है। ओके, लास्टली आपका यहाँ मैंने कर रखा है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। ये भी बहुत लोगों का क्वेश्चन रहता है कि what should be our educational qualification for filling this form. तो वो army wing of national defence academy यानी NDA के आर्मी विंग के लिए आपकी ट्वेल्थ क्लास पास आउट होनी चाहिए टेन प्लस टू के पैटर्न से, जो आपकी स्टेट एजुकेशनल बोर्ड के अंदर अंडर रजिस्टर्ड हो। ये हो गया आपका आर्मी का। नेक्स्ट आता है आपका air force and naval. Naval wing के लिए जो आपका होता है वो होता है twelfth class pass out by PCM यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथ्स। ये आपका ट्वेल्थ क्लास में, इलेवन ट्वेल्थ में होना चाहिए। उसके बाद वही टेन प्लस टू के फॉर्म में जहां आपका State educational board as a university उसके अंडर रजिस्टर्ड हो। तो ये चीज़ें ध्यान रखिएगा, ये आपका हो गया एजुकेशनल क्राइटेरिया। तो अब आपको पता चल गया होगा काफ़ी पहले, आज अब बहुत जल्दी हुआ है NDA का जो भी हुआ है, तो आपके पास टाइम भी पूरा है, बिल्कुल वेस्ट मत कीजिए अपना टाइम, जाकर पढ़ाई स्टार्ट कीजिए, अपना application form फिल करके अपनी Written की प्रैक्टिस कीजिए, और सिर्फ Written की ही नहीं, अपनी कम्युनिकेशन पर भी वर्क कीजिए, ताकि आपका एसएसबी क्लियर होने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। दोस्तों मैं आपको बहुत बहुत बारी कह चुकी हूँ कि this is defence academy, LEAD ACADEMY are is here to help you only. आपकी हर चीज़ में Written एग्जाम से लेकर एसएसबी से लेकर लास्ट एंड मोमेंट तक हम आपके साथ रहते हैं, तो बिल्कुल वेट मत कीजिए। फर्स्ट जनवरी से हमारा नया बैच स्टार्ट हो रहा है, आइए हमारे पास, हम आपकी हेल्प करेंगे। हमारे यहाँ ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन दोनों बेसिस पर क्लासेस दी जाती हैं, तो आपको कोई प्रॉब्लम की बात ही नहीं है। उसके अलावा भी आपके कोई भी क्वेश्चंस हैं हमसे डिफेंस के रिगार्डिंग, तो आप हमसे पूछ सकते हैं। आपको हमारा एक्सपर्ट नंबर दिया हुआ है वीडियोस में। आगे भी आपको कोई दिक्कत है हमसे बात कीजिए, हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे। अपनी preparation स्टार्ट कर दीजिए, आपको पूरा होना चाहिए प्रिपेयर कि आप इस एग्ज़ाम को क्लियर करेंगे। I am very much aware कि हमारी LEAD ACADEMY कितनी मेहनत करती है अपने बच्चों पे। लास्ट टाइम भी कम से कम ट्वेंटी स्टूडेंट्स हमारे यहाँ से क्लियर होके गए हैं Written एग्जाम में, एंड वी वांट कि हमारा यहाँ के सारे बच्चों के साथ उतना ही साथ रहे। तो thank you very much, please be prepared for your exam. जय हिंद, जय भारत।